गर्मिया तो किसी को पसंद नहीं है बट फिर भी हम सब गर्मियों का बेसबरी से इंतजार करते हैं किसके लिए? जी हाँ, फलों के राजा आम के लिए आम का नाम सुनते ही हमारे मुँ में पानी आ जाता है और हम कुप शौक से आम खाते हैं और बच्चों को भी खिलाते हैं लेकिन आपने कई बार लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि बच्चों को आम मत दो नुकसान करेगा इसलिए कई मदर्स भी परिशान रहती हैं कि छोटे बच्चों को आम दें या नहीं या किस एज से बच्चों को आम देना शुरू करना चाहिए या बच्चे को आम देने से क्या-क्या फायदे होते हैं तो आज किस वीडियो में हम यही सब डिसकस करने वाले हैं Hello Friends, Welcome to my channel Baby Care with Amita सबसे पहले तो आम के फायदे जान लीजिए आम में natural sugar और carbohydrate होता है जिससे बच्चों को energy मिलती है इसके अलावा आम में vitamin A, C, B, iron, potassium, calcium और fiber भी होता है जो बच्चों की आँखों, हड्डियों, दिमाग और पाचन के लिए बहुत अच्छा है इसके अलावा आम खाने से बच्चों के immunity भी strong होती है और ऐसा बिलकुल नहीं है कि छोटे बच्चों को आम नहीं देना चाहिए आप 6 महिने के बाद जब बच्चे का solid start करती है तभी आप आम को भी introduce कर सकती है लेकिन हाँ आपको को जरूरी बातों का ध्यान रखना है सबसे पहली बात आप जब भी आम खरीद कर लाती है तो उसे आदे से एक घंटे पानी में भिगो कर जरूर रखना है उसके बाद अच्छे से धो कर तब आपको बच्चों को खाने के लिए देना है अगर 6-7 महिने के बच्चे को आम दे रही है तो आम को अच्छे से काट कर छील कर उसकी प्यूरी बना कर फिर बच्चे को दीजिए और ये ध्यान रखना है कि आम का छिलका उसमें बिल्कुल भी ना हो 9-10 महिने से बड़े बच्चे को आम देती हैं तो आप आम काट के चोटे-चोटे टुक्डों में दे सकती है कर लीजिए वो खूब मेठा हो अच्छे से पका हुआ हो तब ही आप उसे बच्चे को दीजिए कई बार आम सड़े हुए होते हैं कच्छे होते हैं खट्टे होते हैं बहुत ज्यादा तो ऐसे फल बच्चे को बिल्कुल भी नहीं देना है बच्चों को बहुत ज्यादा आम खाने के लिए नहीं देना है तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं थोड़ा सा आम खिला दीजिए और थोड़ा सा दूसरे फल दे दीजिए बहुत सारा आम खाने से बच्चे को लूज मोशन हो सकते हैं अगर आपको लगता है कि बच्चे को आम खाने से ऐलर्जी हो रही है उसके स्किन पर रैशेज हो रहे हैं या दाने निकल रहे हैं कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो तुरंत आम खिलाना बंद कर दीजिए और अपने डॉक्टर से कंसर्ड कर दिए इन सारी छोटी छोटी बातों का ध्यान रखे आप अराम से बच्चे को आम खाने के लिए दे सकती हैं तो आप भी आम खाईए बच्चों को भी खिलाईए और इंजोई कर ये समर सीजन थैंक्स पर वाचिंग